How to make fish farm in Minecraft 1.19 और यह वाला farm आपको XP भी प्रोवाइड करेगा साथ में books भी आपको देता रहेगा तो इसे बनाने के लिए सबस्वेल है आपको यहाँ पर एक chest को लेना पड़ेगा और chest के आगे आपको लगाने होंगे signboard एक सामने और दो दाइबाई लगा देना जैसे यह सारा हो जाए तो इसके बाद जो है तुम्हें यहाँ पर पीछे की तरफ जाना पड़ेगा और पीछे जाके तुम्हें यहाँ पर तीन trapdoor को लगाना पड़ेगा जैसे कि यहाँ पर मैं इन्हें लगा रहा हूँ और इन trapdoor को लगाने कि तुम्हें इन्हें खड़ा कर देना और यह कुछ step से बनके ready हो जाएगा इसके बाद जो है तुम्हें जो हमारे signboard है इनके अंदर में यहाँ पर पानी डालना पड़ेगा और पानी डालते ही यह पीछे की तरफ flow होना start हो जाएगा जैसे यह इतना हो जाए इसके बाद जो है तुम्हें यहाँ पर लालना होगा water bucket जिसके तुम्हें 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 नीचे बनाना पड़ेगा collecting system जो कि मैं तुम्हें थोड़ा fast forward कर दिया हूँ तो जरा इसे ध्यान से देखना और जैसे इतना सब कुछ ready हो जाए तुम्हारे farm pool तरह से ready है बस तुम्हें यहाँ पर लावा bucket का use करना और फिर तुम्हें अराम से यहाँ पर fishing भी कर सकते हो